अश्येताम पांड़ पुत्राणाम आचार्य महतींचमूं विर्हाम दुर्पद पुत्रेना तवशिषेन धीमताम। देखिए एताम पांड़ पुत्राणाम आचार्यम हे आचार्य पांड़ पुत्राणाम पांड़ पुत्रों की इस सेना को देखिए पश्य एताम मतलब इस सेना को देखिए हे दुर्णाचारे जी हे आचारे देखिए महतीन चमू महतीन विशाल सेना को देखे विवधाम दुरुपद पुत्रेन दुरुपद के पुत्र के द्वारा ये विवस्था बनाई गई तो दुरुधन को ये सामने वाले जो फील्ड है उसके बारे में जानकारी होती है तो ये वन अब दा तो ये बोल रहा है कि तुम्हारे धीमता से धीमता से मतलब बहुत बढ़िमानी से तुम्हारे शिष्य के द्वारा ये सेना की विवरजना की गई हे आचार ये पांड पुत्रों की विशाल सेना को देखें जिसे आपके बुद्यमान शिष्य दुरुपद के पुत्र ने इतने कौशल से विवस्तित तो इस तरह के भाषा का प्रयोग करना वैशनव जो संसकार है उसमें ठीक नहीं कटाक्ष की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं किसके लिए अपने गुरु आचार ये द्रोण के लिए ये कह रहे हैं कि देखिए आपके शिष्य ने कितनी अच्छी सेना बनाई है लेकिन कहने का मतलब क्या है कि जो तुमने इन अपने शिष्य को इतना ट्रेनिंग दिया था उसका ये फल मिला देखो जब आपको पता था इतना ब्रामड ब्रामड कर रहे हो जब आपको पता था कि भाई ये व्यक्ति दुरुपद ने एक समय पर मित्रता में दुरुपद ने डुणाचारे से बच्पन में ही कह दिया था कि ये मित्र बड़े होकर मैं आधा राजे तुमको दे दूँगा लेजिन जब थोड़ा बड़े हो गए तो एक दिन अश्वत्थामा जो उनका बेटा था उसको पिलाने के लिए दूद नहीं था तो बहुत गरीबी में कृपी जो है दुणाचारे की पत्ति कृपचारे की बेहन आधा राजे आपको दे दे देंगे आधा राजे मांगने के लिए गए तो उन्होंने कहा कि ये तो वहने मजाक में कह दिया था दुद ने कहा लेकिन दुणाचारे बहुत कुंठित हो गए फिर दुणाचारे मन में बहुत कुंठित हो करके इदर उदर भटक रहे थे एक दिन पांडव गण कौरव गण सब एक साथ बच्चे खेल रहे थे पर एक कुंए में एक गेंद गिर गई उस गेंद को ये बच्चे निकाल नहीं पा रहे थे दुणाचारे ने सिंक ले करके जो सिंक की लकड़ी होती है सिंक लकड़ी सी लकड़ी होती एक के उपर एक एक के उपर एक एक के उपर एक मार के गेंद में छेद करके इसको मार के गेंद को निकाल दिया तो ये बात भीश मुपितामा को बताई गई भीश में पिता महां बच्चों से ये सुन करके उस व्यक्ति से मिलना चाहना कि इन्होंने मिलना चाहा फिर दोनाचारे के पास आए और उन्हें इनका सब का गुरू बना दिया तो जब कुछ समय तक ये लोग सीख गए तो दोनाचारे ने इनसे गुरु दक्षणा मांगी और कहा कि आप गुरु दक्षणा में दृपद मुझे बंदी बना कर चाहिए दृपद आ गए अरजन इत्यादी इनको बंदी बना कर लेकर आ गए दृपद की बहुत बेजिती करके इन्होंने इनको छोड़ दिया क्योंकि अब आजीविका के लिए इनके पास अस्तिनापुर का आचारे की गदी तो है ही है लेकिन दृपद को बहुत बुरा लगा दृपद ने एक यग्य किया एक ऐसा यग्य जिसमें दृपदी दृपदी दूसरे दृपद दृपद के जो पुद्र थे दृष्ट दृब्न वो जन्म लिए दृष्ट दृब्न का जन्म इसलिए हुआ था क्योंकि उनको दृणाचारे को मारने के लिए और दृणाचारे को ये वर्दान था कि जब तक वो शस्त्र धारन किये हुए हैं कोई उनको हरा नहीं सकता दृपदी ने भी वहीं से जन्म लिया इसलिए दृपदी को यग्य जन्मा कहा जाता है दृपदी इस सिंसार में सबसे सती नारियों में सबसे सेष्ट नारियों में सब्त कन्याएं ऐसे बोलते हैं उसमें से एक इनका भी नाम आता है सब्त करने आएं सब्त करने आएं मंदोदरी अहल्या क्यादी आपको मेरी आवाज आ रही है सबको आवाज आ रही है है न क्लियर आ रही है क्लियर आ रही है अहल्या द्रौपदी तारा कुंती मंदोडरी तथा पंचक अन्याह स्मरेत नित्यम महापातक नाशल सब बोलते हैं ब्रह्मो पुराण में थीसरे सकंद के साथ वे अध्याई के दोस्ट निस वे इस श्लोक में अहल्या रिशी गौतम की पत्नी द्रौपदी जो पंड़ों की पत्नी तारा वानराजबाली की पत्नी कुंती पांडू की पत्नी और मंदोडरी रावण की पत्नी इन पांच कर्ण्याओं का प्रदिदिन स्मरन करने से सारे पाप धुल जाते हैं और कुछ लोग यह कहते हैं कि सनातन धर्म में जो है अन्याए हो रहा है ठीक है तो दुरुपदी यह जन्म लिए दृष्ट दुम नो इससे मारने के लिए दृष्ट दुम का जन्म होता है लेकिन जब दृष्ट दुम इनका सेनापती बन जाता है पांडू का तो यह बहुत दुखी होते हैं परम राजनितिग दृष्ट दुरुधन बहुत दुखी होते हैं और इस चीज़ को इंगित करना चाहते हैं कि आपकी यह गल्ती है कि दृष्ट दुम ने जब आपके पास लड़ाई सीखने के लिए आया था तो आपने उसको फिर भी सिखा दिया जबकी वो ब्रामण का एक नियम है कि वो कोई भी आता है तो उसकी जात, पाद, दुश्मन, इत्यादी सब देखे बिना वो इसमें मना नहीं कर सकता तो इसलिए दृष्ट दुम न जो थे वो जब दृष्ट दुम न जो थे और उसी विद्धिया का इन्होंने इस्तिमाल किया लेकिन इस तरह का कटाक्ष की भाशा हम को दूसरों को फेस वैल्यू से लेना चाहिए अगर कोई नाटक करना करे तो हम को एकसप्ट कर लेना चाहिए उसका नाटक क्योंकि हम को किसी को गलत सिद्ध करके कुछ प्राप्त नहीं होता है हमारे लोग कोई है बहाने बना रहा है तो बहाने बनाना हमारे लिए प्रश्ण नहीं है आप मेरी बात को समझो मैं जिस चीज़ को तरफ आपका ध्यान लेके जा रहा हूँ बहाना बनाना हमारा मेन वो नहीं है वो बहाने को हमको काटना मेन वो नहीं है हमारे लिए तो प्रश्ण यह है कि व्यक्ति हमारे सामने बहाना बना क्यों रहा है मैं भी इसलिए मैं भी यह सोचता था अगर कोई व्यक्ति जूट बोलता था तो मैं उसके जूट को सच मान लेता था क्योंकि मैं ने सोचता था कि अगर ये जूट बोल रहा है तो इसके जूट को पकड़ लेना ये कोई वेरता की बात नहीं जूट देखते हुए भी ये सोचना कि मैंने ऐसा क्या किया है कि ये व्यक्ति जूट बोल रहा है मेरे से आखिर मैं कौन सा ऐसा स्वार्थ है जो मैं सिद्ध कर रहा हूँ या कौन सा ऐसा भें है जो जिसके वज़े से इस व्यक्ति को जूट बोलना पड़ रहा है मेरे सामने थे एक बार मैं चारुगों इंद प्रोग हैं हमारे मेरट में तो हम ये डिसकस अभी तो मेरट में सेवा के लिए चले के पहले थे हमारे साथ मुझा शुरु शुरुमित मैं इसी ही प्रशाद अगरे खिलाता था वो तो मुझे अपने गाइड के रूप में बोलते हैं लेकि लीडर है वहां के तो मैं यह कह रहा था कि लोगों को फेस वैलिउ से देखना अब ये छिप करके उनके गलती बताने से इस तरह का सरलहरदय वैश्णव को होना चाहिए सरलहरदय होना चाहिए इस तरह का नहीं कि छिपा रहे हैं कुछ तो हम तो ना किसी के ओपर कटाक्ष करना आप ये समझना पड़ेगा ये बहुत इंपोर्टन चीज में बता रहा हूं ये समझना पड़ेगा कि इस तरह की भाशा इस्तिमाल करना एक आदब बन जाए गया और कुछ दिन बाद आपको पता भी नहीं चलेगा आप कितना वैश्णव अप परात कर रहे हैं किसी किसी को आदद हो जाती है आप देखेंगे न किसी किसी को यादत हो जाती हूँ कटाक्ष से ही बात करें माली जय नमक बहुत ज़्यादा थैं तो वो कहेंगे कि प्रभु जी इतनी मेठी सबजी बनाई है ना आपने बहुत मेठी है वाँ, क्या स्वाद क्योंकि सबको पता है कि नमक जदे तो ये कटाक्षिक की जो भाशा है ये जो वैशनव आचरण का अभ्यास है ये वैशनवوں की संग में नहीं होता है वैशनव आचरण का अभ्यास संगत के बाद भी जब हम सामान ये जगत में रहते हैं तब भी होता है इसलिए हमारे लिए बहुत महत्वपून है कि हम अपने आचरन को हमेशा अच्छा रखें ऐसा हम नहीं कर सकते कि आफिस में तो मैं गालिया देता हूँ और फिर जब मैं सामान ये रहता हूँ तो मैं नहीं देता हूँ या जब मैं लक्षे देता हूँ तब तो मैं बड़े डीसेंट भाशा यूज़ करता हूँ और जब मैं सामान ये भक्तों से मिलता हूँ तब मैं अभधर भाशा का प्रयोग करता हूँ तो यश्वमति माताजी एक दिन मुझे समझा रही थी मैं हम तीन लोग बैटे थे माताजी प्रभपाज जी की शिष्य है आप लोगों ने देखा हुआ बहुत मोटे से माताजी एक मोटे से हैं प्रभपाज जी के शिष्य फॉरें बॉडिड है स्विजलेंड से कहीं से तो गाते अच्छा हैं माताजी तो मैं बैठा था मेरे साथ एक कहां की बात यह शाहद आइंदरा प्रभव के रूम की बात है शाहते है वह मिट्टी का कुछ ऐसे जोपड़ी गजैसा था वहां मैं बैठा यहां उनके कमरे की बात है शाहते हम तीन चार डिवोटीज बैठा र अब ध्यान दीजे यह हैं आदत पड़ जाती है इसलिए आच्रण कभी अच्छा कभी बुरा इस तरह से हम करने ही सकते हम देखें जैसे किसी किसी को न मैंने देखा है भाशा में गालियां देने के आदत होती जैसे हर्याना वगर में या फिर ऐसा नहीं को इनके हिरदा मे प्रेम नहीं है मैं देख रहा था मैं अभी कुछ दिन पहले गया था मेरट में तो मैंने देखा कि अपने बच्चों को पत्मी को सब को गालिया देते हैं को गालिया देते हैं और एक दो ऐसा लग रहा था कि यह क्या भाई बहुत पत्मी को भी बात करते हैं सब को गालिया दे रहे हैं सारे यह माताओं से रिलेटेड जो गालिया हैं वो सब को दे रहे हैं वो जीवन का हर एक शन एक अभ्यास है हर शन में एक अभ्यास कर रहे हम हम जो कार्य कर रहे हैं उसकी आदत पढ़ने वाली है हमको इसलिए हमें अपने आचरण को शुद्ध ही रखना पड़ेगा कटाक्षवाली भाषा का प्रयोग करना यदि किसी से हमें कोई दिक्कत होती है आप रिक्वेस्ट कह सकते हैं उनसे कि प्रभुजी आप जब इस तरह से करते हैं तो मैं इसको कैसे मैं रियाक्ट बलो क्या मैं करूँ मैं समझ नहीं पा रहा हूँ ये वाला मतलब मैं इस मेरे मेरे रिदे में कुछ वैशना अपराद हो जाते हैं बस ये हम कर सकते हैं बस आप समझ पा रहे हैं तो यह नहीं कि जैसे मान लोग कोई कुछ गल्ती करता है अब हम बोल नहीं पा रहे हैं उस गल्ती को तो हम यह कह रहे हैं कि वह प्रभुजी वह क्या बात है मारे किसी के कपरे प्रेस नहीं है तो आप कटाक्ष करें वह प्रभुजी इतने इतना इतना साफ सुथरा, इतना सुन्दर कपड़ा आपने पहना है कि पुछो इमेत, जनता बेहोश हो जाएगी इस तरह कि भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए यह अपने गुरुजी से ऐसा भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, देख रहे हैं परम राजनितिक ये दुरियोधन, महान, ब्रामण सेनापती, दुर्णचारे के दोशों को एंगित करना चाहता था अरजन की पतनी दुरौपदी के पता, राजा दुरुपद के साथ दुर्णचारे का कुछ राजनितिक जगड़ा था इस जगड़े के फलसुरू दुरुपद ने एक महान यग्य संपन्य किया जिससे उसे एक ऐसा पुत्र प्राप्त होने का वर्दान मिला जो दुरुणाचारे का वद्ध कर सके दुरुणाचारे इसे भली भाती जानता था लाकिन तो जब दुरुपद का पुत्र दुरुणाचारे का वद्ध के लिए उनको सौपा गया तो दुरुणाचारे को उसे अपने सारे सायनिक रहस्य प्रदान करने में कोई हिचक नहीं है अब दुरुणाचारे की इस दुरुणाचारे की इस दुरुबलता की और इंगित किया जिसे वह युद्ध से सजग रहे और समझोता न करे कम से कम दुरुधन ये सोच रहा है कि भया अब तो ठीक रहुआ आप कम से कम अब तो ठीक रहुआ आप अब तो नहीं करो कुछ कम से कम अब कुछ समझाता मत कर लेना लेकिन दुरुणाचारे के हिरदय में चलते हैं ना दुरुणाचारे का हिरदय क्या सोच रहा होगा कि गरीबी आ गई है बच्चे के लिए जो अश्वथामा के लिए एक लोता बेटे होने के बावजूद भी अश्वथामा अपना ही शिश्य भी बनाया है उसको लेकिन अरजुन से ज्यादा प्रैम करते हैं अश्वत्थामा एक लौता बेटा है फिर भी दूणाचार्य दूध एक दिन नहीं था उसके वज़े से इतनी गरीब ही आ गए थी कि दूध पिलाने के लिए उसको दूध ही नहीं था तो भी अश्वत्थामा इतने शक्तिशाली है जो दूणाचार इतने शक्तिशाली है तब भी वो ब्राह्मन का कारे ही कर रहे हैं वो दान पर ही आश्रित रहना चाहते हैं वो नौकरी नहीं कर रहे हैं क्या करें ऐसी स्थिती आगए इसलिए नौकरी करना पड़ जा रहे हैं तो यहां पर ये चीज़ को कह रहे हैं तो रिधन ने यह स्पीच इत्तार्मी दी कि युद्ध में इस प्रकार की उदारता से हार हो सकती है उसकी दोरा वदुनाचार को यह भी बताना चाह रहा था कि कहीं वह अपने प्रेशिश पांड़ों के प्रती युद्ध में उदारता ना दिखा बैठे तो वह बस इतना चाहता था कि समझावता ना करें एक चीज़ और दूसरा चीज़ यह है वो भी विश्वास था कताक्षकर के बात करने में एक आनंद मिलता है कई बार लोगों को यह लगता है कि मैं बहुत बुद्धिमान हूँ तो अपने बुद्धिमानी को सिद्ध करने के लिए वैश्णा मिलें तो यह बाते इतने ना मतलब अपने बुद्धिमान सिद्ध करने के लिए कई बार ऐसे करते हैं कि जैसे मानलो मौनिका माताजी को कोई के बारे में कुछ बात है पूछना है, तो यह मौनिका मातजी से नहीं पूछी, वो किसी और और से पूछ करके, मौनिका मातजी को बताइंगे, कि ठीक है, तो आप लएना हैं आजकल, है न? मौनिका माताजी बुलेंगे हम ने तो आपको बता नहीं पर हम ने तो सद पता ही रहता है कहने का अबलब मैं बहुत महान हूँ श्री श्री एक हजार आठ परम देवता हूँ हो क्या देवता नहीं हो भाई सुबह पता चल जाएगा लेकिन इस तरह की जैसे इस तरह सहज होना वैशनव के लिए बहुत जरूरी है जैसा हो वैसा बता जिए ऐसे ऐसे है प्रभुजी अभी क्या करें लेकिन ये ना करके बहुत कॉम्पलेक्स हो गए है किसी को भी सीधे दाथ कोई पूछता है कि भई कैसे यहां से रास्ता अब आदध पढ़वाती है इस कॉम्पलेक्सिटी इस अभी ना पीपल आज सू कॉम्पलेक्सिटी अस बिकम एर हाबिट कोई पोछता है कि यह दुकान कहा है तो हम यह नहीं बोलते हैं कि बहुत दुकान इधर हम यह बोलते हैं तुम्हें वहां क्यों जाना है क्या मन्शा है तुम्हारी वहां जाने की पर वो तो आप कहां से आए वो तो वहां पर भी मिल जाएगा फिर यहां क्यों खरीद रहें आप अरे भई ठीक है मेरी आफ आयार दर्ज कर लो बस तुम अगर पुलिस वाले होता है नहीं समझ पार है कि नहीं इसलिए लांगज, actions, everything makes our habit इस बात को समझ नहीं, thought process is a habit because these are material thing it becomes a habit, try to understand this don't create new wrong habits we are already branched in it already we are branched with so many wrong habits why to create new habits beware, इसलिए साथान रहना चाहिए एग दिन आब ये एक बहुती subtle चीज है एक जीवन शहली की, गालिया देना शुरू करना या फिर भाशा में कुछ लोग slangs बहुत जादे यूज करते है स्रांक्स जैसे की अभे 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 वर्ड यूज करते हैं अभे ओए ओए क्या कर रहा ये जो वैश्नव जो हैं वे अपनी बिटिया को भी माता जी बुलाते हैं अपनी बिटिया बस वाइफ, हस्बंड एक दूसरी को माता जी तो प्रभुजी बुलाते हैं पर प्रभुजी माता जी को माता जी नहीं बुलाते हैं लोगिन, everything creates a habit try to understand this the way we dress, the way we keep things, the way we deal with people we are initiating a habit we are initiating a habit it will inculcate in our lifestyle and one day we will be doing this with those people whom we love who are very close to us जिनको हम प्रेम करते हैं, वो भी हो सकता है किसी दिन उनके साथ भी हम ऐसा ही बरताफ करें हमको पता नहीं चलेगा जूट बोलने की आदत है हमारी, मान ने जूट बोलने की आदत है आदत पढ़ गई है जूट बोलने की कोई भी कोश भी पूछता है अच्छा आपका नाम क्या है तो बोलेंगे की नाम तो हमारा क्या है ना डायलोग है ना, रिष्टे में हम तुमारे बाप लगते हैं, नाम है सहन्चा अरे भाई, वैशनल ऐसे नहीं होते हैं वैशनल इनहेंटली अपने को महां उटा जादा नहीं समझता है क्यों महां है, अरे महां नहीं है भाई, टरिरिस्ट है वहां से आए वहां से भगा के आएं, यहां पर आगाएं, आतन के रादी हैं वहां के अपना superiority complex इतना जादा feed हो गया है मन में कि कुछ नहीं तो हम सोचते हैं, दिमाग लगा करके अगर कुछ करेंगे तो इनको बहुत प्रसन आएगा तो हम इस दिमाग लगाना, तो हम इस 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 उसलिए समझना चाहिए, सरल बनना चाहिए, सरलता महांता है complex जो लोगों के साथ हम दिमाग लगा देते हैं, इनको बताएंगे, उनको नहीं बताएंगे, उनको नहीं बताएंगे, उनको कोई फादर नहीं होगा उस हम खुदी, उसी complex mentality से हम खुदी मर जाएंगे एक दिन इसलिए आदत नहीं बनानी चाहिए इस चीज़ के, आप देखिए अपने लाइफ में क्या ऐसा हम कर रहे हैं, जिस प्रकार दुरियोधन है, देखो कटाक्ष के अरे किसी से कोई दिक्कत होती, जा के व्यक्त कर देएंगे, प्रभजी ऐसे वाला, ऐसे कर ले हैं आच्छा साल और जिन्दा बचे हैं, उसी में सब महांता सिद्ध करना है, अपने को बड़ा सिद्ध करना है, दूसरे से जीतना है, हारना है, नीचे दिखाना है, सब का दोश भी देखना है, यह यह यही दूस साल जो जिन्दधी के बचे हैं, उसी में करना है, अरे मरने वारे हैं भाई लेकिन seriously नहीं ले रहे pure devotion करना चाहिए आगले जो भी 20 साल बचे हैं सर्व कृष्णा with full absorption जैसे भी स्थिति में जो भी हमारे साथ चल रहा है कोई प्राब्ब्ल वैसी इस्थिति में जो भी चल रहा है शुद्ध भक्ती करने का प्रयास करें किसी से ज़्यादा लेने का प्रयास नहीं करेंगे उनको देने का प्रयास करेंगे जितना हमसे हो सकेगा हम देंगे हम लेंगे नहीं जितना हो सकेगा हम यही प्रयास करेंगे कि ये सब लोग सब के जीवन में मैं कुछ अगर किरदार अदा कर पाऊ थोड़ी हल्प कर पाऊ अपनी शम्ता के अनुसार तो मेरा सो भाग गया मैं सब को हल्प करूँगा सब को आगे बढ़ाऊँगा मैं किसी को भी मैं नहीं चाहता है यह मैं किसी को भी दोश देखने के लिए और यह सब के लिए टाइम ही नहीं है भाई वी डूंट हाव टाइम एक विखती मुझे कह रहे थे कि प्रभुजी आपके साथ यह इन्होंने ऐसे ऐसे कहा है आपको तो आप कुछ करिए पर मेरे पास टाइम यह नहीं है मैं कुछ करूँ अगर मैं सोचू भी कि इसे बदला लूँ मैं तो मेरे पास टाइम यह वेस्ट करने के लिए बदला लेने में बहुत टाइम वेस्ट होता है इससे अच्छा दो माला करना चाहिए इसलिए आज हमने यह चर्चा किया भाषा इंद्रियों का प्रयोग यह सब आदत बनती जाती है सावधान होना चाहिए समय बहुत कम है slang language यूज़ करना आ रहे हैं ऑफिस से आए जूते वहाँ फेक दिये मुझे वहाँ फेक दिये कंगी उठाई कंगी कहीं फेक दि तो आदत बन रही है यह to miss handle things to never be constructive जो चीज को जाँ से उठा रहे कहीं और रख रहे तो यह don't create it as a habit ठीक है तो अभी हम इसको यहीं पर समाप्त करते हैं मैं उन भक्तों के अच्छा आपका कोई प्रश्न है किसी का तो unmute करके पूश सकते हैं any questions आज हमने यह चर्चा किया every momentary action creates a habit हर कार्य जो हम करने जा कर रहे हैं उसको करने का तरीका एक आदत बनाता है जैसे आपने mobile है किसी को देना है आपने ऐसे fake के दे दी अब देखेंगे आप आप भी फेक नहीं में रूची हो जाए ले फेक रहे रिंकुमातिज आपको कुछ पूछना है या फिर hand raise क्या पूछना प्रभुजी देनवत पर नाम एक मिनट पूछना प्रभुजी अवाज आरी प्रभुजी मेरी आरी थेंक यू प्रभुजी थेंक यू सो माइच बहुत ही सुन्दर लेक्चर था प्रभुजी फोड़ा सा मैं लेट होगी जाइन करने के लिए तो प्रभुजी जैसे आप आप ने कहा कि हमें पूरे अब्जब्शन के साथ भक्ती करने चाहिए और जो भी अपनी टॉक है वो भी पूरे डेडिकेशन के साथ दुसरों को सुनाना चाहिए ताकि दुसरों की लाइफ में भी ट्रांस्फॉर्मेशन आए प्रभुजी कई बारी लाइफ में ऐसी भी टीचर देखे हैं जो दिखाते डेडिकेशन है प्रभुजी पर लेकिन अंदर से वो कितने मलीन है प्रभुजी दुसरों के प्रतिक ऐसा अग्रोश है उनके मन में और अभी लास्ट में जो आपने कहा कि हमें कुछ कभी बोल दे कि भी आपको ऐसा किया ऐसा बोला तो हमें आप उनके साथ बदला लो प्रभुजी मुझे बहुत अच्छी लगी आपके बात कि समय नहीं है कल्यूक जो है ये गोल्डन पीडर्ड है बक्ति के लिए हम दो माला एक्स्ट्रा करें हम क्यों उनके साथ फसें और बदला अगर हमने कभी गलत किया काउंट आगे कोल दिया है बदला लेना इंसान की नियत नहीं है प्रभुजी बदला जिसकी हम भक्ति कर रहे हैं ये सब कुछ देख दा है प्रभुजी मेरा प्रशन नहीं था ये चोटा से की रिलाइजेशन था थैंक यू प्रभुजी थैंक यू सो मज हरे कृष्णा प तंग पर रखा जाता है तंग कट जाती है प्रभुजी ब्लेट के ओपर हनी डालते हम ना तो हनी का टेस्ट तो हम ले रहे हैं लेकिन उस ब्लेट से जो हमारी तंग कट रही है वो हमें महसूस नहीं हो रही ब्लीडिंग तो हो रही है लेकिन महसूस नहीं हो रही महसूस क् हनी अंदर जा रहा है तो यह बहुत एक संसार का सुख ऐसे है प्रबजी हम किसी के सब गलत करेंगे जिनकी हम भक्ती करेंगे वो उन्हें दंड देंगे हमें कोई जरूत नहीं हमें वही करना जैसे आपने भी कहा कि दो तीन माला एक्स्टा कर ले जैसे प्रबजी जिराफ हो होगा तो मेरे मुह से ब्लीडिंग होगी उसको यह सब कुछ बता है तो इस तरह जो जिसके साथ गलत कर रहा है प्रबजी उसको पता है कि मैं गलत कर रहा हूं उसके अंतरात्मा उसे डश्ट पहुंचा रही है लेकिन उसको यह भी पता है जिराफ की तरह उसके मुह से ब् नहीं है गुरू और गोविंद के चरणों में जगा मिल जाए हर टाइम उनकी सेवा उनकी भक्ति उनके स्मर्ण का मौका मिले रभुजी इससे भेटर हमारे मुश्य जीवन के लिए कुछ नहीं है थैंक रभुजी जय गुरुदेग अरे किष्णा प्रभी तर्बत अरे किष प्रभुजी अब अब आपने पंच कन्या बताये थे ना अहिल्या मंदोदरी तारा दुरुपदी नित्यम महा पातक नाश्रम ब्रुप जे और ला द्रॉपड़ी तारा कंटार नहीं यहां कैंट भागत्म में नहीं है या चीट शीटा न प्रुभी सेटा ने हैं कि यह सीटा तो फिर भगवत जोिए न लक्शमी rock भग시간 है सीटा देवी कि समरण तो है है यह वो कन्याई हैं जो कि मतलब यह अर्थली क्रीचर है बहुतिक तत्व वाले हैं बहुतिक अर्थली क्रीचर है सीता देवी और यह तो फिर बहुत ही मतलब दिव्य हो गए ना आप समझ गए ना तो यह जी कि इनका नाम लेने से क्या हो जाता है मरन करने से महापातक नाश हो जाता है महापातक मतलब किसी ने अगर कोई महापातक मतलब यह है कि कोई अगर मांस खा ले या बड़े पाप कर देता है तो नरक जाना पड़ता है ना तो वो बेसिकली नरक नहीं जाना पड़ता है लेकिन ठीक है, तो और कोई कुछ कहना चाहते है अरे किश्टा प्राम के दना प्राम येस मात जी अब लास्ट का सुना था बहुत सुन्दर बता रहे थे आप कैसे में भाशा पर अपने कंट्रोल होना चाहिए नहीं तो नाम तो ले रहे हैं लेकिन वो सही, जो नाम ले रहे हैं वो हार प्रकट नहीं हो रहा है उसका प्रभाव होना चाहिए थोड़ा, सही से इसे से बात की जाए प्रवजी ये तो बड़ा कोशिश करते जैसे ये होता है कि हमने थोड़ा सा किया, यहां भी तो माला किया है तो 2-3 गंटे, 4 गंटे तो बिल्कुल उसी मूड में बड़ा साफ्वे मूड है फिर जैसे जैसे आता है कुछ समय, किसी ने कुछ यह कोई भी बात पिर ऐसा हो जाता कि उस सब खराब फिस उसे फिस उबे से शुरुआत करेंगे, अच्छे से करेंगे फिर कोई, कहीं न कहीं पता हम जितना कोशिश कर रहे है यह नहीं कर रहे है पता नहीं क्या हो रहा है कि अच्छे से यह कहता है कि कैसी भाशा है तुमारी भाशा ही खराब है यही सुनने को मिलता है मतलब रोज रोज यही करके कोशिच करते है प्राथना भी एई होती है कि अच्छे से नाम लेंगे और नाम जब अच्छे से लेंगे जब हम दूसरों से सही से वैबार करेंगे सब सही जैसे आप गह रहे हो कि सब सही करना है हमें अपना अन्यवी लाशचता शुनने हैं पस्षि भगवान के लिए गर आपे लिए अपने लिए तरह को नहीino किया कर रहे हैं मतलब ऐसा कि यह जो प्रयास होता है यह तभी तक होता है जब तक हमें भगवान से प्रेम नहीं हो गा जब कोई वेक्ति भगवान से वास्तव में प्रेम करने लगता है तब इतना प्रयास की अवश्क्ता नहीं पड़ती ये प्रयास मैं इसलिए बता रहा हूं करने के लिए क्योंकि अभी समाज में रहना है आप क्रियस्त आश्रम में हैं, हम भी समाज में ही रहते इन फैक्ट इस कौन के मंदिर देखेंगे आप तो समाज में है जब हम इस तरह का आचरण करते हुए लोग देखते हैं तो उनकी श्रधा कृष्ण पर या और भगवान पर शास्त्रों पर कम होती है लोग करते हैं रहे इस कौन तो ऐसे ही हैं देखो इसलिए हमको आचरण थोड़ा देखना पड़ेगे यह बात सही है कि हम उतना कर नहीं पाएंगे कई बार लेकिन अच्छी चीज़ का ट्राई करने में अच्छा तो है ट्राई तो किया कम से कम या नहीं और जो अभियास से यह हो जाएका और इस अभियास में कृष्न प्रसन्स होगे कि देखो मेरा भक्त try कर रहा है कम से कम अपने अचरण को सुधारण करने का प्रियास तो कर रहा है inizi be a symptom of sincerity although by our trying we may not be able to purify ourselves but it will show our sincerity so much so that Radharani will catch the color of Krishna and say, O Krishna, please purify them. They are sincere devotees. So, yeah. एना रादिका मतजी? प्रभुजी. आरे किस्टा. आरे किस्टा प्रभुजी, दन्वत प्रणाम. दन्वत प्रणाम? प्रभुजी, प्रभुजी, मतलब, रात पे क्या हुआ, रात मेरे जो कजिन ब्रोजर्स हैं, उनकी कोल आई मेरे पास. मतलब, वो मुंबई रहते हैं. तो, मतलब, वो मेरे को ऐसा पूछने लगे कि क्या चल रहा है लाइफ में और क्या करती रहती हो? भुजा, भुजा कैसे करती हो? मैंने बोलाइक कर लेती हूँ थोड़ा बहुत, तो बोलके हो की और पढ़ाएं, स्टड़ी वजा रहा है, मैंने का भी कुछ ने चल रहा है. तो फिर बोलते हैं कि मतलब तुम और क्या करती हो दिन बर? कहरें कि सच्छा तो भगवत गीता पढ़ ले अगरो, मैंने का पढ़ती हूँ मैं, तो कहरें कि फर्स्ट लोग बताओ क्या है भगवत गीता का. मैंने बोला उनको कि मैंने का लारन करना जरूरी नहीं है, मैंने का समाझ जाजाएं वो ज्यादा जरूरी है. तो प्रभुजी मतलब तो वह ऐसे बोल रहे हैं कि ना पढ़ रहे हो स्टड़ी कर रहे हो लाइफ में ना कुछ कर रहे हो क्या चल रहे है जिंद्गी में तो फिर मतलब उन्होंने मतलब मुझे कुछ ऐसी बाते बोले हैं जिससे मुझे बहुत हुट हुआ तो मतलब मेरे मन में उनके लिए ये आया कि या मेरे को क्यों बोल रहे हैं क्यों बोल रहे हैं जा उनके परतिद्वेश मांगनाा रही है मेरे अंदर हाँ तो इसलिए हमारे लेवल पे क्योंकि अगर कोई चीज हमारे माला के समय में हमें डिस्टर्ब कर रही है इसका मतलब यह है कि हमारी सहन शीलता के इस तरह से उपर है तो हमको किसी मोह मुक्त व्यक्ति से गाइडेंस लेकर के बात करना चाहिए इसको अपने मन में सहन सहन स करते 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 नहीं रखना नहीं तो भरेगा और एक दिन फटे का किसी नॉर्मल व्यक्ति के उपर आप समझ रहे हैं तो आप इसको एक्सप्रेस करना जब भी यह घटना हो सबसे पहला तो यह तरीका अगर कोई चीज बुरी लग रहे हो कुछ हो रहा हो वहीं के वह ही खतम करने का यह हैं तो उसको वहीं पर ही उनको भी बोल सकते हैं कि आप ऐसे बोल रहे हैं तो मुझे क्योंकि मन में आप गरज रख करके जीना ठीक नहीं दूसरा चीज किसी को बुरा भी नहीं लगना चाहिए क्योंकि इस इंसार में दुश्मनी के लिए हमारे पास टा होता है पता चल गया आपको अब हमको यह सिचुएशन से बचना है तो क्या करना है एक स्टेप तो यह है कि ऐसे लोगों से दूर रहना है दूसरा स्टेप अगर नहीं दूर सकते हैं अपने ही close cousins हैं close रहें तो उन से फिर यह कह सकते हैं कि आप जब इस तरह का हमको भाशा का प्रयोग करते हैं अगर कुछ करना है आपके पास advice है कुछ कहना है तो आप सजेश्ट कीजिए मैं करने का प्रयास करूंगी लेकिन अगर जैसे इस तरह के भाशा करते हैं कुछ कर भी नहीं रहे है ऐसे वैसे भई तो मैं कोई ऐसे तो नहीं कि गुटका खा रहे है या फिर पांच अब रहे है ऐसे कोई है ने वहान की भगति कर रहे है तो और और कुछ भी ऐसे को ऑद्लत काम करनी तो टो ऑर हम कोई हपी नहीं कि आन्रमा टृनिंग देर है आतंक वाद की और तो आब इनसे जैसकते कि इस तरह से जलोब आप भुलते हैं तो मिरा मन बजलित ह होता है तो आप किवल अगर कुछ समझा क्लोज है तब अवाइट कर सकते हैं तो जादा फोन वोन मत वो करें काम कटम हो गया और अगर समझ आप ये भी बात को समझो शिखा माताजी कि इस तरह के experiences आपको माला नहीं करने दे रहें अगर कोई genuine आपसे प्रेम करता है तो उसका तरीका थोड़ा सा कई बार गलत भी होता है लेकिन उस तरीके को हम सहन करके genuine जो प्रेम है उसको उसमें देख करके हम ये समझें कि अच्छा नहीं ये ये कह रहे हैं कि हम इस तरह से पढ़ाई कर ना चीए तो ठीक है आपको क्या करना है वो ये लोग नहीं बताएंगे इन लोगो क्या पता है दुनिया के बारे कुछ ज्यादा पता नहीं है वो ही मुंबई देख लिया वो ही सब देख करके वो लोग तो बता रहें तो इसलिए हमारा जो एक तो बहुती का जो रास्ता ह वो तो हई है कर दो गार ऐसा भी होता है कि जैसे कुछ लोगे भाषा ऐसी होती है जैसे आप वहां के एटा के है कहां के है मत जी अभी कहां रह रहे हैं प्रभुजी में सहारनपूर से हूँ सहारनपुर में क्या सहारनपुर वगरे में कई वारे से होता है भाशा थोड़ा वैसी होती है लोगों के प्रेम करने का स्टाइल ही अलग है अब जैसे वो मेरट वालों को मैं बता रहा था न उन्हेंने का कि हम तो आपको मंदिरी छोड़ेंगे मैंने बोला भाई अभी मुझे पता नहीं है वो मुझे रिसीव करने आ रहे हैं जो आ रहे हैं तो उन्में बोला बबा तुरों मंदिरी छोड़ना हुए भाई उनका लव का स्टाइल अलग है तो ये सब चीजों को भी observe करना है अगर कोई चीज रियल आपको hurt करती है तो वैसा experience यहाँ पे ज़्यादा create न करने के लिए सेगंड चीज सम्टाइम्स हमारे जो पास के लोग हैं कई बार हमसे सही भी बोल रहे होते हैं भले इस टाइल गलत है उनका लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि सच भी बोलते हैं तो उनके जो गलत भाषा के बीच में से सचाई जो है वो खोज लेना चाहिए लेकिन अगर उनकी भाषा बहुत ही ज़्यादा बुरी हैं हम सहन नहीं कर पा रहे हैं माला में disturb हो रहा है अगर तो उस experience को वहीं के वहीं खतम करना पड़ेगा कुछ बोल उनको बता देना है कि देखिए ऐसे करना आप ठीक नहीं अगर आप genuinely कुछ करना चाहते तो मुझे बोल दीजिए लेकिन इस तरह से भाषा का आप प्रयोग करेंगे आप कुछ कहेंगे मेरे को बुरा लगता है इससे बता देना चाहिए तो simply हार्ट से वेक्त कर सकते है बहुत close relationship है तब यह सब नहीं करना चाहिए क्योंकि लोग फिर वो close relationship फॉर्मल हो जाता है बहुत close है तो यह सब नहीं करते है फिर अवाइड ही कर देना चाहिए यह लोग बढ़ा के पात रहें इनको पता ही नहीं है कि जीवन क्यों जी रहें यह ऐसा ही कई जन्मों तक जीते रहेंगे यह ऐसा ही पड़े रहेंगे तो जो व्यक्ति जेल वाले कैदी का हाल है पिता जी बोल रहे है कैदी को अपने बेटे को अरे बेटा तुम अगर इस जेल से निकल जाओगे तो यह दुनिया में तुम कुछ करने रहें अरे पत्थर तोड़ो जेल से निकलने का ही प्रयाज कर रहें अरे इतने सारे पत्थर एक तो तोड़ो मैं आपको नहीं कह रहा हूँ इस तरह से वो समझाते हैं जैसे कोई जेल में आ जाए को और हम ये जेल में हैं दुनिया में तो ये जो उसमें कई लोग होते हैं वो बहुत concern से आते हैं हमारे पास इनको पता नहीं होता ना गीता पता होती ना भगवत भक्ती पता होती कुछ नहीं पता तो ये आते हैं हमको समझाने के लिए कि धर मैं तुमको बताता हूँ देखो ये जो पूजा पाठ है ना ये इस एज का कार नहीं है ये जब पुठी हो जाते हैं उनके लिए जब दाढ तूट जाए शरीर सड जाए पुरा जब कुछ कर न पाओ तब भगवान के पास चले जाओ भगवान अपना दवाईवाई करवाएंगे अपना ठीक करेंगे तर भगवान के पास जवानी में यंग एज में नहीं जाना चाहिए ऐसे वो लोग समझाते हैं इस समय क्या करो तुम हमारी सेवा करो मेहनतिर के पैसे लाओ हमें दो है ना नहीं हम थोड़ा मज़ा करना चाहते या फिर तुम नहीं मज़े करो ये दुनिया के सड़े गले चीजे खाओ, मांस खाओ, शराब पियो इस तरह से जीवन जीओ जब सरीर खराब कर लोगे सड़ जाएगा तो भगवाल को भी चले जाओ, क्या दिक्कत है तो ये वो लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि तुम जेल में हो, तुम जेल से निकलो मत आखिर सोचो दोखो ये दोखो, इनको दोखो 70 साल हो गया हैं कि जेल में कितने महां कैदी हैं ये और तुम यहां से निकलने की बात कर रहा है तो इन लोगों का बुरा नहीं माना है जिनको पता नहीं कि हम लोग जेल में इनको तो लग रहा है कि हम Switzerland में है Switzerland की जेल है लेकिप ठीक है ना श्रीक हमाते जाए चीक है अगर बहुत close relationship है ये वो लोग हैं जो कि हमारे near and dears हैं कभी हमारी care भी करते हैं रिदे से जो लोग है तब उनका जवाब किसी भी तरह से नहीं देना चाहिए सहलेना चाहिए क्योंकि उनका intention खराब नहीं होता है हाँ अगर कोई दोस्त ऐसे कोई है cousins हैं ऐसे ही फालतू मैं ही कुछ कह रहे हैं तब उनको एक बार अगर हम बोल देंगे कि आप जब इस तरह से बोलते हैं जो ठीक नहीं लगता है बस वो एक बार में समझ जाए ठीक है तो अभी मैं इसको यहीं पर close करता हूँ आज बहुत समय हो गया आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद तो मैंने आपको बताया सहन छीलता की दो पहलो पहला पहलो यह है कि अगर हम सहन कर सकते हैं तो वो माला को disturb नहीं करना जाए है second thing यह है कि सहन चीलता का अगर माला को disturb कर रहा है तो phone करिए मेरे number भी है सब के पास phone कर यहीं नहीं तो audio में नहीं तो message में लिख करके सब एक्स्प्रेस कर दीजे, open the heart, सारे हिर्दय को खोल दीजे, हिर्दय को व्यक्त कर दीजे, भर भर के मत रखे, भर के रखेंगे तो फिर मन एक दिन भरता रहेगा और एक दिन फट जाएगा, चुछ बारे, ठीक हैं, तो इसको अभी हम एक लिए